जी हाँ फ्रेंड्स, पिछले कुछ सालों में इंडिया में फैंटेसी लीग एप्लीकेशन की बाढ़ से आ चुकी है। अगर बात करें इंडिया की जो टॉप फैंटेसी लीग एप्लीकेशन है तो Dream11 एप्लीकेशन के बाद जो सबसे ज़्यादा यूज होने वाली एप्लीकेशन है वो है My11circle application. और आज के इस वीडियो में हम आपको इसी एप्लीकेशन के बारे में पूरी डिटेल बताएंगे। So let's start the video. So friends, ये है हमारे मोबाइल की स्क्रीन और जिस भी मोबाइल में आप My11circle application का अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं, सबसे पहले आपको उस मोबाइल में एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। एप्लीकेशन को जैसे ही आप मोबाइल में डाउनलोड कर लेंगे, उसके बाद मोबाइल में आपको सबसे पहले एप्लीकेशन को ओपन करना है। एप्लीकेशन को जैसे ही आप ओपन करेंगे तो एप्लीकेशन आपसे कुछ परमिशन मांगती है, आपको सारी परमिशन को अलाउ कर देना है। नीचे क्लिक करेंगे कंटिन्यू पर, ओके। जैसे ही आप एप्लीकेशन को सारी परमिशन अलाउ कर देते हैं तो उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का लॉगिन पेज ओपन हो जाता है और यहाँ पर नीचे आपके पास तीन ऑप्शन आते हैं, कनेक्ट वाया फेसबुक, लॉगिन और रजिस्टर का। सो, यहाँ पर My11circle application के अंदर में अपना अकाउंट क्रिएट करने के लिए आपको दो मेथड मिलते हैं, कनेक्ट वाया फेसबुक और रजिस्टर का। और जिस भी मोबाइल के अंदर में आप अपना My11circle account create करना चाहते हैं, अगर आप उस मोबाइल के अंदर में अपना फेसबुक अकाउंट यूज कर रहे हैं और अगर आप अपने फेसबुक अकाउंट के थ्रू My11circle application के अंदर में अपना अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको जस्ट यहाँ पर क्लिक करना है कनेक्ट वाया फेसबुक पर। जैसे ही आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, एप्लीकेशन आपसे कुछ परमिशन मांगेगी, आपको सारी परमिशन को अलाउ कर देना है और आपका अकाउंट My11circle application के अंदर में सक्सेसफुली क्रिएट हो जाएगा। ना ही आपको कोई मोबाइल नंबर डालने की जरूरत पड़ेगी, ना ही ईमेल एड्रेस। फ्रेंड्स, अगर आपके पास कोई फेसबुक आईडी नहीं है या फिर अपने फेसबुक अकाउंट के थ्रू आप अपना My11circle account नहीं बनाना चाहते तो उस केस में आपको क्लिक करना होगा नीचे रजिस्टर पर। रजिस्टर के ऑप्शन पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो नेक्स्ट पेज में आपके पास नीचे ऑप्शन आता है enter email address, mobile number और पासवर्ड का। सो, यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना ईमेल एड्रेस एंटर करना होगा, then आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना होगा और उसके बाद आपको यहाँ पर अपना पासवर्ड क्रिएट करना होगा। एंड गाइस, यहाँ पर अपना ईमेल एड्रेस और मोबाइल नंबर एंटर करने से पहले आपको इस बात को मेक श्योर कर लेना है कि जो भी मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस आप यहाँ पर एंटर करेंगे वो मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस किसी भी दूसरे My11circle account के साथ करंटली लिंक नहीं होना चाहिए। सो फटाफट से अपना ईमेल एड्रेस यहाँ पर एंटर करेंगे और इसके बाद अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर एंटर करेंगे। सो यहाँ पर अपना ईमेल एड्रेस और मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन आपके पास आता है पासवर्ड का।
यहाँ पर आपको अपने My11cirlce Account के लिए एक पासवर्ड सेट करना है और जो भी पासवर्ड आप अपने My11cirlce Account के लिए सेटअप करेंगे, आपको ये बात मेक श्योर कर लेनी है उस पासवर्ड की जो लेंथ है वो मिनिमम सिक्स कैरेक्टर की होनी चाहिए। उस पासवर्ड के अंदर आपको एक स्पेशल कैरेक्टर और नंबर जरूर यूज करना है। सो फटाफट से अपना पासवर्ड क्रिएट कर लेते हैं। एक बार जैसे ही आप एप्लीकेशन के अंदर में अपना ईमेल एड्रेस और मोबाइल नंबर फिल कर लेते हैं और उसके बाद जैसे ही आप अपना पासवर्ड यहाँ पर सेटअप कर लेते हैं, इसके बाद जो नीचे आपके पास ऑप्शन आता है रजिस्टर फॉर फ्री का, आपको इस पर क्लिक करना है। रजिस्टर फॉर फ्री पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो जो भी मोबाइल नंबर आपने यहाँ पर एंटर किया था उस मोबाइल नंबर पर My11cirlce application की तरफ से एक ओटीपी आता है जिसको एप्लीकेशन ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेती है और आपका अकाउंट My11cirlce application के अंदर में सक्सेसफुली क्रिएट हो जाता है। और यहाँ पर ऑन the top आपको आपका जो यूजर नेम है वो शो हो जाएगा और अकाउंट जैसे ही आपका क्रिएट हो जाता है तो आपके पास कुछ इस तरह का मैसेज आ जाएगा, welcome to My11cirlce, your user name is. आपको क्लिक करना है नीचे ओके गॉट it पर। ओके गॉट it पर जैसे ही हमने क्लिक किया तो उसके बाद हमारे सामने एप्लीकेशन का कुछ इस तरह का होम पेज ओपन हो चुका है। फ्रेंड्स, एक बार जैसे ही My11cirlce application के अंदर में आपका अकाउंट सक्सेसफुली क्रिएट हो जाता है तो उसके बाद आपको सबसे पहले My11cirlce के एप्लीकेशन में कुछ चेंजेस करने होते हैं जितने जल्दी से जल्दी हो सके। और इन चेंजेस को करने के लिए सबसे पहले आपको on the bottom right click करना है मोर के ऑप्शन पर। मोर के ऑप्शन पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो ऑन the top सबसे पहला ऑप्शन आपके पास यहाँ पर आता है अकाउंट डिटेल्स का, आपको इस पर क्लिक करना है। अकाउंट डिटेल्स पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो नीचे आपको कुछ और ऑप्शन शो हो जाएंगे। आपको सिंपली क्लिक करना है सबसे पहले वाले ऑप्शन my account पर। My account के डिटेल पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो on the top account details के अंदर में आपको ऑन the top यहाँ पर आपका जो ईमेल एड्रेस है और मोबाइल नंबर है उसका वेरिफिकेशन स्टेटस शो हो जाएगा। फिलहाल हमारे दोनों ही जो डिटेल्स है वो वेरीफाइड हो चुकी है, आप देख सकते हैं, क्योंकि हमने अपना My11cirlce Account manually create किया था, ना कि फेसबुक आईडी के थ्रू। अगर आप अपना अकाउंट फेसबुक आईडी के थ्रू क्रिएट करते हैं तो हो सकता है कि आपका जो ईमेल एड्रेस है और मोबाइल नंबर है वो यहाँ पर अनवेरीफाइड दिखाए। उस केस में आपको इन दोनों डिटेल को सबसे पहले वेरीफाई करना होगा। इसके अलावा नीचे आपके पास ऑप्शन आता है यूजर नेम का। इस यूजर नेम को आप अकाउंट बनाने के बाद लाइफ में सिर्फ एक बार चेंज कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आपके पास आता है नीचे पर्सनल इंफॉर्मेशन का। यहाँ पर आपको आपका name, date of birth, gender, address और लोकेशन एंटर करनी है।
अगर आपकी डिटेल यहाँ पर ऑलरेडी एंटर्ड है, आपको लगता है कि आपका नेम यहाँ पर गलत मेंशन है या आपकी डेट ऑफ बर्थ गलत है या आपका एड्रेस डिटेल यहाँ पर गलत है, तो सबसे पहले आपको My11circle के पर्सनल इन्फॉर्मेशन में जाकर अपनी जो डिटेल है उसको सही से एंटर करना है। अगर डिटेल गलत एंटर है तो उसको सही करना है। उसके लिए आपको पर्सनल इन्फॉर्मेशन में जाकर क्लिक करना है ऐड एड्रेस डिटेल पर। ऐड एड्रेस डिटेल पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो ऑन the top यहाँ पर आप देख सकते हैं एक नोटिस लिखा हुआ है साफ साफ, you have not entered your personal detail after adding cash to your account, you can not play cash games until you enter these details. So My11circle के रूल के अकॉर्डिंग जब तक आप ये डिटेल फिल नहीं करेंगे आप कोई भी कैश कॉन्टेस्ट यहाँ पर प्ले नहीं कर सकते। अपने अकाउंट में अमाउंट को ऐड करने के बाद भी आपको इस डिटेल को भरना होगा। सो जितनी जल्दी हो सके आप इस डिटेल को यहाँ पर सही से भर लें। और जो भी डिटेल आप यहाँ पर भरेंगे, चाहे वो आपका फर्स्ट नेम हो, चाहे वो आपका लास्ट नेम हो, चाहे वो आपकी डेट ऑफ बर्थ हो, एड्रेस हो, पिन कोड हो या आपका स्टेट हो, ये सारी चीज़ें आपको अपने केवाईसी प्रूफ में से देखकर भरनी है। जो भी केवाईसी प्रूफ आप यहाँ पर सबमिट करने वाले हैं इन फ्यूचर, उसी में से देखकर सारी डिटेल आपको यहाँ पर भरनी है। Let's example हमारे पास Aadhaar card as a KYC proof available है, जिसको हम फ्यूचर में My11circle application के अंदर में केवाईसी डिटेल के लिए यूज करेंगे। तो आधार कार्ड में जो हमारा नेम मेंशन है सेम वैसा ही नेम हमें यहाँ पर एंटर करना है। इसके अलावा जो डेट ऑफ बर्थ है, एड्रेस है, पिन कोड है, सिटी है, ये सारी डिटेल आपको वैसे ही भरनी है जैसे आपके आधार में मेंशन है। इसके बाद आपको नीचे क्लिक करना है save details and play now पर। जैसे ही आप My11circle account के अंदर में इन चेंजेस को कर लेते हैं, इसके बाद आप रेडी हैं किसी भी कैश कॉन्टेस्ट को प्ले करने के लिए। इसके बाद आपको अपने अकाउंट में मनी ऐड करनी होती है और मनी को ऐड करने के लिए ऑन the top right आपको क्लिक करना है ऐड कैश पर। ऐड कैश पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपके पास ऑप्शन आता है चूज अमाउंट का। यहाँ से आपको अपना अमाउंट चूज करना है। हंड्रेड रुपीज हमने चूज कर लिया है। इसके बाद क्लिक करेंगे नेक्स्ट पर। नेक्स्ट पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो नेक्स्ट ऑप्शन आपके पास आता है पेमेंट ऑप्शन का। यहाँ से आप डिफरेंट मेथड को यूज कर कर अपने My11circle के वॉलेट में मनी ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पर अमाउंट ऐड करते समय आपको एक बात जरूर ध्यान रखनी है, अगर आपके My11circle account की केवाईसी पेंडिंग है या केवाईसी कंप्लीट नहीं है तो आपको My11circle application के अंदर में एक साथ पचास या सौ रुपये से ज़्यादा ऐड नहीं करने हैं। जिस भी कैश कॉन्टेस्ट को आपको प्ले करना है उसकी जो भी एंट्री फी है और जब भी आपको उसको प्ले करना है आप उसी समय पर उतना अमाउंट एप्लीकेशन में ऐड कर सकते हैं। एक साथ कभी भी पाँच सौ हज़ार रुपये ऐड ना करें जब तक आपकी केवाईसी कंप्लीट नहीं होती है। और इन फ्यूचर अगर आपकी केवाईसी फेल हो जाती है तो आपका जो अमाउंट है वो एप्लीकेशन के अंदर में फंस जाता है। जैसे ही आप एप्लीकेशन में कैश कॉन्टेस्ट प्ले करने के लिए अपना अमाउंट ऐड कर देते हैं, इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन हमारे दिमाग में आती है how to create team. हमें टीम किस तरह से बनानी है। तो टीम बनाने के लिए यहाँ पर आपके पास दो स्पोर्ट्स कैटेगरी आती हैं, क्रिकेट और फुटबॉल। सो दोनों गेम में से जिस भी गेम की नॉलेज आपको अच्छी है, जिसमें आप कैश कॉन्टेस्ट को प्ले करना चाहते हैं, ऑन the top यहाँ से आपको उस गेम को सेलेक्ट करना है। Let's example हमें क्रिकेट की नॉलेज अच्छी है तो हम सेलेक्ट करेंगे क्रिकेट। सो जैसे ही आप यहाँ से अपनी स्पोर्ट्स कैटेगरी सेलेक्ट करते हैं तो उस कैटेगरी से रिलेटेड सारे मैचेस, सारे लीग्स जो नीचे रन हो रहे हैं वो आपको शो हो जाएंगे। दो दिन बाद ये मैच स्टार्ट होने वाला है, तेईस घंटे बाद, चौबीस घंटे बाद। और ऑन the top यहाँ पर जो सबसे पहला मैच शो कर रहा है between Bangalore versus Rajasthan, Vivo IPL का मैच। अगर आपको इस मैच में अपनी टीम बनाकर कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना है तो सबसे पहले आपको इस कॉन्टेस्ट पर क्लिक करना होगा। और फैंटेसी लीग एप्लीकेशन के अंदर में जो भी मैच स्टार्ट होने वाले हैं आज से एक दिन बाद, दो दिन बाद, तीन दिन बाद, उसके कॉन्टेस्ट ऑलमोस्ट 24 से 48 घंटे पहले ही ओपन हो जाते हैं और आप 24 या 48 घंटे पहले भी अपनी टीम सेलेक्ट कर कर क्रिएट कर सकते हैं। अभी देख सकते हैं आप इस मैच को स्टार्ट होने में दो घंटे बचे हैं और आप अभी अपनी टीम यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। सो अपनी टीम क्रिएट करने के लिए आपको सबसे पहले उस मैच के अंदर क्लिक करना होगा जिसके अंदर आप अपने कॉन्टेस्ट को ज्वाइन करना चाहते हैं। Let's example हम सबसे पहले वाले मैच में टीम बनाकर अपने कॉन्टेस्ट को ज्वाइन करना चाहते हैं तो क्लिक करेंगे बेंगलोर वर्सेस राजस्थान के मैच पर। क्लिक करते ही ऑन the bottom आपके पास ऑप्शन आता है क्रिएट your team का, आपको इस पर क्लिक करना है। क्रिएट your team पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके पास यहाँ पर ऑप्शन आता है टीम क्रिएट करने का। यहाँ पर आपको अपनी टीम क्रिएट करनी है और यहाँ पर टोटल आपको दोनों टीमों के 22 प्लेयर मिलते हैं और 22 प्लेयर में से आपको अपनी बेस्ट 11 प्लेयर की टीम बनानी है विद इन 100 क्रेडिट पॉइंट्स। और सबसे पहला ऑप्शन आपके पास यहाँ पर आता है विकेट कीपर चूज करने का। और as per my11circle policy आप एप्लीकेशन के अंदर में मिनिमम वन और maximum four wicket keeper choose कर सकते हैं। सो हम अपना विकेट कीपर चूज करते हैं ए वी डिविलियर्स। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आपके पास आता है बैट्समैन का और यहाँ पर मिनिमम वन और मैक्सिमम सिक्स बैट्समैन आप अपनी टीम में चूज कर सकते हैं। और जैसे जैसे आप प्लेयर चूज करते हैं आपके जो हंड्रेड क्रेडिट पॉइंट्स हैं वो कम होते जाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आपके पास आता है ऑलराउंडर का। यहाँ पर आपको अपनी टीम के लिए ऑलराउंडर चूज करने हैं। नेक्स्ट ऑप्शन आता है बॉलर का। यहाँ से आपको अपनी टीम के लिए बॉलर चूज करने हैं।
और जिस भी कैटेगरी पर आप क्लिक करेंगे उसके नीचे आपको जो कंडीशन है वो दिख जाएगी, आपको मिनिमम और मैक्सिमम कितने प्लेयर सेलेक्ट करने हैं और इसके अकॉर्डिंग ही आपको अपने प्लेयर सेलेक्ट करने हैं। सो टोटल 11 प्लेयर हमने चूज कर लिए हैं, इसमें से 7 है बेंगलोर के और 4 हैं राजस्थान के। इस तरह से अपने 11 प्लेयर चूज करने के बाद नीचे आप टीम प्रीव्यू पर क्लिक कर कर अपनी टीम को चेक कर सकते हैं। टीम प्रीव्यू को चेक करने के बाद अगर आपको लगता है कि आपको अपने टीम में कुछ चेंजेस करने हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं। इसको हटाकर दूसरे बॉलर ले सकते हैं, जो भी आपको करना हो। ऑलराउंडर के अंदर आप चेंज कर सकते हैं। सो जो भी आपको चेंजेस करने हैं वो चेंजेस करने के बाद आपको नीचे क्लिक करना है नेक्स्ट पर। नेक्स्ट पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपके पास ऑप्शन आता है choose your captain and vice captain का। और यहाँ पर जो आपका कैप्टन है उसको नॉर्मल प्लेयर से टू एक्स और आपके वाइस कैप्टन को नॉर्मल प्लेयर से one point five x point ज़्यादा मिलते हैं। तो आपको विन करवाने में आपके कैप्टन और वाइस कैप्टन की बहुत इंपॉर्टेंस होती है। तो अपना कैप्टन हम चूज करेंगे विराट कोहली को और वाइस कैप्टन चूज करेंगे क्रिस मॉरिस को। इसके बाद आपको क्लिक करना है नीचे सेव टीम पर। सेव टीम पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपकी टीम यहाँ पर सक्सेसफुली क्रिएट हो जाती है। और अगर आपको लगता है कि आप अपने टीम में कुछ चेंजेस करने हैं तो ऑन the bottom यहाँ पर आपको आपकी टीम शो हो जाएगी और यहाँ से आप अपनी टीम में चेंज कर सकते हैं। जैसे ही आपकी टीम क्रिएट हो जाती है इसके बाद आप रेडी हैं किसी भी कॉन्टेस्ट को ज्वाइन करने के लिए। और कॉन्टेस्ट को ज्वाइन करने से पहले आप उसकी डिटेल यहाँ पर चेक कर सकते हैं। यहाँ पर 1 करोड़ का कॉन्टेस्ट एक चल रहा है, 27 लाख का कॉन्टेस्ट है जिसमें जो फर्स्ट प्राइज है वो है 1.50 लाख रुपीज़। 1 करोड़ का जो कॉन्टेस्ट है उसमें जो फर्स्ट प्राइज है वो है 5 लाख प्लस आईफोन, आप देख सकते हैं। सो इस तरह से आप कॉन्टेस्ट की जो डिटेल है उसको चेक कर सकते हैं। और कॉन्टेस्ट को सर्च करने के बाद जो भी कॉन्टेस्ट आपको यहाँ पर ज्वाइन करना है उस कॉन्टेस्ट को ज्वाइन करने के लिए आपको जस्ट कॉन्टेस्ट के सामने ज्वाइन पर क्लिक करना है। ज्वाइन के ऊपर आपको जो एंट्री फी है वो शो हो जाएगी। क्लिक करेंगे ज्वाइन पर। जैसे ही आप ज्वाइन पर क्लिक करेंगे तो उस कॉन्टेस्ट की जो टोटल विनिंग मनी है वो आपके सामने शो हो जाएगी और नीचे आपको एंट्री फी शो हो जाएगी। इस चीज़ को वेरीफाई करने के बाद आपको क्लिक करना है ज्वाइन नाउ पर। ज्वाइन नाउ पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपकी टीम सक्सेसफुली कॉन्टेस्ट के अंदर में ज्वाइन हो जाएगी। और जो भी कॉन्टेस्ट आपने ज्वाइन कर रखा है ऑन the bottom right यहाँ पर क्लिक कर कर आप उसकी डिटेल चेक कर सकते हैं।
फ्रेंड्स, एक बार जैसे ही आप अपनी टीम बनाकर किसी भी कॉन्टेस्ट को ज्वाइन कर लेते हैं तो उस मैच के स्टार्ट होने से आधे घंटे पहले जब दोनों टीमों के बीच में टॉस होता है और दोनों टीमें टॉस के बाद अपनी प्लेइंग 11 टीम अनाउंस करती हैं, उनकी प्लेइंग 11 टीम के अकॉर्डिंग फैंटेसी लीग एप्लीकेशन के अंदर में भी चेंजेस हो जाते हैं और जो भी प्लेयर खेल रहे हैं, जो भी प्लेयर नहीं खेल रहे हैं, उनके अकॉर्डिंग आप अपनी टीम में भी चेंजेस कर सकते हैं। वो चेंजेस आपको कैसे करने हैं वो हम आपको आगे बताएंगे। सो फ्रेंड्स, जो मैच अब स्टार्ट होने वाला है बिटवीन बेंगलोर वर्सेस राजस्थान, इसमें हमने ऑलरेडी अपनी टीम बना रखी थी और अब दोनों टीमों के बीच में टॉस हो चुका है। टॉस के बाद हमें एप्लीकेशन को ओपन करना है और उस मैच पर क्लिक करना है जिस मैच में हमने टीम बना रखी है। इसके बाद हमें क्लिक करना है ऑन द बॉटम टीम्स पर, जो भी टीम हमने बना रखी है वो हमको यहाँ पर शो हो जाएंगी। और इसके बाद टीम के सामने आपको क्लिक करना है प्रीव्यू पर। प्रीव्यू के ऑप्शन पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर थ्री डी व्यू में जिस भी प्लेयर के सामने आपको रेड डॉट का साइन दिख रहा है, इट मीन्स ये प्लेयर आपकी टीम में नहीं खेल रहा। इस प्लेयर को आपको अपनी टीम से डिलीट कर कर दूसरे नए प्लेयर को ऐड करना है जो टीम में खेल रहा है। इसके लिए हमें on the top right click करना है एडिट पर और यहां से आपको उस प्लेयर को हटा देना है जो आपकी टीम में आज नहीं खेल रहा। और जो भी प्लेयर यहां पर नहीं खेल रहा उसके सामने लिखा हुआ है नॉट प्लेइंग. जोफ्रा आर्चर यहां पर प्ले नहीं कर रहे हैं। इसके अलावा केन रिचर्डसन यहां पर प्ले कर रहे हैं, तो जोफ्रा आर्चर को हमने टीम में से हटा दिया है और इसकी जगह पर हम सेलेक्ट कर लेते हैं कोई दूसरा प्लेयर, जयदेव उनादकट। इसके बाद क्लिक करेंगे नेक्स्ट पर और अपनी टीम को सेव कर देंगे। सो, कुछ इस तरह से आप टॉस के बाद My11circle एप्लीकेशन के अंदर में अपनी टीम को चेंज कर सकते हैं। और जो भी डिटेल यहाँ पर अपडेट होती है प्लेयर नॉट प्लेइंग प्लेइंग की, ये 100% करेक्ट नहीं होती है, कभी-कभी ये गलत अपडेट हो जाती है। तो इस केस में आपको गूगल से जो करेक्ट टीम है उसके साथ क्रॉस वेरिफिकेशन कर लेना है। दोस्तों, उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए इसको अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर के साथ। स्टिल अगर आपका कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है रिगार्डिंग दिस वीडियो टॉपिक, तो आप हमें वीडियो के कमेंट सेक्शन में अपना क्वेश्चन पूछ सकते हैं और साथ ही साथ आप अपना क्वेश्चन हम हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में भी पूछ सकते हैं। हम आपके क्वेश्चन का रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करेंगे। Thanks for watching, bye bye.